ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।
ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस के सांसद कल्याण बनर्जी द्वारा माता सीता पर की गई अमर्यादित टिप्पणी के विवाद की गूंज संगम नगरी प्रयागराज में लगे माघ मेले तक आ पहुँची है। माघ मेले में आए संत महात्माओं और श्रद्धालुओं में इसे लेकर खासी नाराजगी है, खासा आक्रोश है और वो कल्याण बनर्जी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई किए जाने की मांग कर रहे हैं। और इस मांग को लेकर जो अमेठी से के परमहंस आश्रम से आए हुए संत मौनी बाबा हैं, वो लगातार अनशन पर बैठे हुए हैं। आज इस अनशन का दूसरा दिन है और उनके इस अनशन को तमाम दूसरे संत महात्माओं ने और जो तीर्थ पुरोहितों की संस्था प्रयागवाल सभा है उसने भी समर्थन दे रखा है। आज दूसरे दिन सुबह का वक्त है, लेकिन आप देख सकते हैं कि राम दरबार के ठीक नीचे मौनी बाबा, दूसरे साधु संत, तीर्थ पुरोहित और श्रद्धालु अनशन पर बैठे हुए हैं, लगातार नाम राम का जाप कर रहे हैं और कल्याण बनर्जी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई किए जाने की मांग कर रहे हैं। कल से मेले की शुरुआत हो रही है। कल पहला स्नान पर्व मकर संक्रांति का है। जाहिर सी बात है कि अनुष्ठान का दिन होता है, लेकिन अनुष्ठान को छोड़कर संत महात्मा अनशन पर बैठे हुए हैं और कल्याण बनर्जी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई किए जाने की मांग कर रहे हैं। लगातार यहाँ भजन कीर्तन कर रहा है, उसके जरिए जो है अपने आक्रोश का प्रदर्शन किया जा रहा है। हम सीधे मौनी बाबा से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि महाराज जी, प्रमुख मांग क्या है आपकी?
बोले किशोरी महारानी की, जानकी महारानी की, गंगा महारानी की, त्रिवेणी महारानी की, तीर्थराज प्रयाग की, सनातन धर्म की, हर हर महादेव। हमारा एकमात्र संकल्प इस समय है कि किसी भी धर्म पर, किसी भी देवी देवता पर, किसी भी व्यक्ति को, किसी भी राजनीतिक व्यक्ति को कुठाराघात करने का कोई अधिकार नहीं है। इसलिए मैं देश के संविधान के मुखिया राष्ट्रपति जी से एक मांग करना चाहता हूं, किसी भी धर्म पर कोई भी ऐसी आपस में टिप्पणी ना करे जो उसकी आस्था पे कुठाराघात हो, जिससे संत महात्मा से नहीं समाज के लोगों में भी कोई पीड़ा ना पैदा हो। ऐसा एक कानून बनाया जाए और उस कानून के तहत यह विधान हो, यदि कोई व्यक्ति ऐसी गलती करता है तो उसकी राजनीतिक पार्टी सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी, न वो चुनाव लड़ सकता है, न उसको कोई मान्यता मिलेगी। अगर ऐसा कानून नहीं बनता है तो ये वोट के भिखमंगे लोग, वोट की भीख मांगने वाले नेता लोग अपनी रोटी सेकने के लिए कभी कभी देवी देवता पर, कभी हिंदू मुसलमान पर, कभी सिख ईसाई पर, कभी स्त्री पुरुष पर, कभी दलित सवर्ण पर कोई न कोई ऐसा विवादित बयान देते रहेंगे जिससे आस्थाओं पे कुठाराघात होता रहेगा। इसलिए इस पर विराम लगना चाहिए, ये बंद होना चाहिए।
बिल्कुल, जो संत महात्मा हैं उनका यही कहना है कि राजनीतिक उठापटक में देवी देवताओं को निशाना ना बनाया जाए, लोगों की आस्था पर चोट ना की जाए। कुछ और संत हमारे साथ मौजूद हैं, आप बताइए महाराज जी, अनशन कब तक चलेगा ये?
ये अनशन चलता रहेगा जब तक मांग पूरा नहीं होगा। मौनी जी ने जो संकल्प लिया है उसमें सारे संत समाज इनके साथ में हैं।
और संत समाज के साथ साथ जो तीर्थ पुरोहितों की संस्था है प्रयागवाल सभा, उसने भी समर्थन दे दिया है। उसके अध्यक्ष राजेंद्र पालीवाल जी आज इस अनशन में शामिल हैं। बताइए कि क्यों आप लोगों को अनशन पर बैठने की जरूरत पड़ी है?
देखिए, है क्या, सनातन धर्म पर ये लगातार जो राजनीतिक दल या अन्य लोग जो प्रहार करते हैं ये गलत है। हम किसी पर प्रहार नहीं करते तो बर्दाश्त भी नहीं करते। किसी भी धर्म पर हो, किसी तरह का कोई इस तरह का प्रहार ना हो। और जो मौनी बाबा जी की मांग है कि इस पर एक कड़ा, हम लोग तो आंदोलन करेंगे ही, लेकिन एक कड़ा ऐसा प्राविधान हो कि जिसमें इस तरह के लोग दंडित हों, उनकी सदस्यता समाप्त हो, जो इस तरह का बयानबाजी करके पूरे देश को, माहौल को, आम जन को, संत महात्मा सबको खराब कर देते हैं।
साफ तौर पर समझा जा सकता है कि Prayagraj के माघ मेले में आए संत महात्माओं और श्रद्धालुओं में कल्याण बनर्जी को लेकर खासा आक्रोश है। वो इसे हिंदू धर्म पर, लोगों की आस्था पर कुठाराघात बता रहे हैं और राष्ट्रपति से कल्याण बनर्जी की संसद की सदस्यता रद्द किए जाने की मांग कर रहे हैं। ममता बनर्जी से भी ये अपील की जा रही है कि वो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें, चुप्पी ना साधे रहें और सामने खुल करके आएं। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।